बिहार के सबी लोगों को किसी पर्व का इंतिजार होता है तो वो है छटपूजा इस पर्व में लोग कितना भी दूर क्यों नहों एक बार घर वापस आने की कोसिस जरूर करते हैं ऐसे में अब बॉलिवूद के कालिंग भाया ने भी इसको लेकर बड़ी बात कही है देखिए इस रिपोर्ट में दरसल पंकज त्रिपाठी बिहार के गुपाल गंज के रहने वाले हैं लिहाजा उनका लोक आस्ता का महा पर्व छट से खास लगा वे जब उनसे पूछा गया कि छट पर्व को पंकज त्रिपाठी कैसे सेलिब्रेट करेंगे तो उन्होंने कहा कि छट में मेरी बहुत ही आस्ता है और मेरे घर भी इस बार छट होगा मेरी भाबे इस बार पटना में छट करेंगे वैसे मुंबई में हम लोगे से पुरी आस्ता के साथ करेंगे पंकज ने कहा कि छट की हार्दिक सुपकामना है सूर्य भगवान की पूजा है बाहर के लोगों का भाव होता है इमोशन होता है परिशान रहते हैं कैसे भी घर पहुंच जाए अगर नहीं पहुंच पाते हैं तो सहर में भी छट करते हैं इसे उस्सा के साथ कई मंचों पर पंकच्ट्रपाटी चट का नाम आते ही इमोशनल हो जाते हैं जब पतना आये तो भारत से उन्होंने खास बादचित की और बताया कि इस बार चट कैसे होगा उन्होंने पूरे बिहार वासियों को सुब कामनेबी दी हैं और ये कहा है कि समय की मजबूरी की वज़े से वो बिहार में तो नहीं आएंगे लेकिन मुंबई में छट होगा पतना में भावी करेगी वहीं छट्युहार के माईने बताय हुए पंकच्ट्रिपाथी कहते हैं हमारे पूरे बिहार में इस पर्व का मान बहुत है हम बिहारियों के लिए यह सबसे बड़ा पर्वुआ करता है बच्पन में तो इसे लेकर बहुत उस्ता होता था पुरे परिवार के लिए नए कपड़े आते थे इसमें पवित्रता का बहुत ध्यान रखा जा जाए इन सब बातों को बहुत मिस करता पंकस्रिपाठी की गिंती बॉलिवुड के बहतरीन अभिनेताओं में होती है अपनी कुसल आदाकारी के चलते उन्होंने प्रसंसकों की एक अच्छी खासी तादाध हासिल कर ली है पंकस्रिपाठी ने अपनी पत्नी मृदिला से लब मेरिज की है दोनों लगभग दो दसकों से एक साथ है हाला कि अक्टर की मा ने स्टेट्स डिफेरेंस के कारण उनकी पत्नी को आस दक नहीं अपनाया है बुर्दिला की पहली मुलकात पंकस्रिपाठी से तब हुई जब वो नौवी क्लास में थी और उन्होंने ग्यारवी क्लास में थी वे तुरंथी एक दूसरे को पसंद करने लगे थे अभिनेता न सिर्फ अपने करियर के सुरुवाती दिनों में चुनोतिय का सामना किया है लिहाज अब वो उन दिनों को याद करते हुए भावख हो जाते है पंगस रिपाती की गिंती बॉलिवूड के बहतरीन अभिनेताओं में होती है इनके प्रसंसंकों की एक अच्छी खास तदाद है इन्हें सुरुवाती दिनों में चुनोतियों का सामना किया है अब वह उन दिनों को याद करते हुए भावख हो जाते है फिलाल इस कबर में इतना ही देखते रहे न्यूस पॉर्णेश